नमस्कार प्रिदर्सकों, सास्त्रों की सनुखिया तरफ पर आपका स्वागत है। प्रिदर्सकों आपने कभी कई बार सुना होगा कि कई बार चोर पे भी कुछ मोर भारी पर जाता है। जी हाँ, ऐसी ही एक घटना ब्रहमांड पुरान में आती है। ब्रहमांड पुरान, 18 worship पुरान में प्रमुक पुरान है और इसे महापुरान के नाम से जाना जाता है। मैं एक विशित्र सी कथा आई हूई है कि कान्ची-पूरी में जो है Check ciek Allini एक चोर रहा करता था जिसका नाम था वज्र वह चोरी किया करता था और जैसा नाम था वैसा हिरदे था क्यूब चोरी करने के लिए रिज्दे की बहुत वज्र जैसा खच्थोर बना पड़ता है आदमी को इस बात को इगनोर करना पड़ता है कि सामने वाले को इस चोरी से कितना कष्ट पहुँचेगा तो वजर ऐसे ही चोरी किया करता था लेकिन वहाँ पे एक वीरदत नाम का एक लकर हारा था तो उसने एक बार उस चोर को चोरी करते हुए देख लिया और देख लिया कि वो कहां जो है अपने समान को चिपा रहा है तो अब वो वीरदत नाम का लकर हरा जुथा बहुत ही समझदार था वो चोरी चुप चुप जाता था और जहां-जहां वो समपति चिपाया रहता था वो चोर उसमें से कुछ हिसा निकाल लिया करता था और इस समाज पर भी बहुत उपकार किया इसे धिरे धिरे उसके ख्याती जो है बहुत ज़्यदा फैल गई एक बार लोगों ने कहा कि यह इतना महान धार्मिक व्यक्ति है तो इसका क्यों नाम बदल दिया जाए तो वीरदत लकर हरे का नाम बदल करके द्विजवर्मा रख दिया विष्णू के बहुत सारे मंदिर बनाया है तो बहुत विवाद होने लगता है कि क्या हो तो वहाँ से नारत जी गुजर रहे होते हैं नारत जी बोलते है कि इसने बहुत सारे सुबकाम किये हैं लेकिन अंतता है तो वह चोरी का माल ही तो इसलिए जो है दोनों का फल मिलना चाहिए तो इसलिए इसको 12 वर्स तक प्रेत की योनी में घूमते रहना चाहिए और उसके बाद यह मुक्त हो जाना चाहिए इसे शिव लोकादी की प्राप्ति हो जानी चाहिए ऐसा नारत जी ने का और नारत जी ने दुजवर्मा की पत्नी से कहा कि हे देवी आपका तो जाए और जब यह मुक्त होंगे बारे वर्स बार तो आप इनके साथ शिव लोक की प्राप्ति आपको होगी उनकी पत्नी बोलती है दुजवर्मा की नहीं मैं अपने पती को छोड़ के कहीं नहीं जा सकती अगर मेरे पती है दुरदसा को भूगेंगे तो मैं जो है ब्रहम करते हैं और फिर इन दोनों को जो है शिव लोक की प्राप्ति होती है तो प्रियदर्श को यह विचित्षी कहानी हमने आपको ब्रहमान पुरान से सुनाई अगर आपको यह कहानी पसंद आई हो तो इसे जरूर लाइक करें सब्सक्राइब करें आपका बहुत-बहुत धन् करें आलाओ